सब्सक्राइब करें IDEAL PROGRESSIVE SCHOOL के यूट्यूब चैनल को और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि इस चैनल पर अपलोड होने वाले सारे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुँच सके।
अध्याय तीन देख रहे हैं, अपवाह। अब शुरुआत करते हैं सिंधु नदी तंत्र से। फिर से मैं आपको एक काम करता हूँ, सिंधु पे ले जाता हूँ ताकि आप समझ पाए, या फिर मैं बता के लेके जाता हूँ आपको। पहले हम बता देते हैं, उसके बाद मैं आपको समझाऊँगा कि सिंधु नदी, क्योंकि मैप में जानना बहुत जरूरी है, ये मैं बार बार आपसे कहूँगा कि सब ये को रटने से कोई फायदा नहीं है, या अगर आपको पोजीशन पता चल जाए तो you can write anything any time. अब सिंधु नदी तंत्र पे आते हैं। शुरुआत कहाँ से होती है, कहाँ से उद्गम होता है, क्योंकि ग्लेशियर होंगे वहाँ से पानी पिघलेगा। तो सिंधु नदी का जो शुरुआत है, उद्गम है, वो मानसरोवर झील के पास तिब्बत में है। तिब्बत से शुरू होती है ये, ध्यान रखिएगा, ये सिंधु सिंधु यहाँ से आ रही है, सिंधु कोई यहाँ हिंदुस्तान में नहीं शुरू हो रही है, बल्कि ये आ रही है तिब्बत से। उसके बाद पश्चिम की ओर, ये वेस्ट है, ये इलाका वेस्ट है, ये ईस्ट है, नॉर्थ है और ये साउथ है। तो ये यानी कि इस तरफ पश्चिम की ओर बहती है और ये नदी जम्मू के कश्मीर, जम, यहाँ लद्दाख से एंटर होती है, फिर जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर के लद्दाख जिले से यहाँ प्रवेश करती है। और इसकी जो नदियाँ सहायक है वो कौन कौन सी है, वो है जास्कर, नुब्रा, श्योक, हुंजा। कौन कौन सी नदियाँ मिल रही हैं इसमें? जास्कर, नुब्रा, श्योक, हुंजा। ये नाम देखिए, हिंदुस्तानी नाम नहीं लग रहे हैं, इसका मतलब ये बाहर से आ रही है, ये नाम सब वहीं के हैं। उसके बाद आप यहाँ पर आइए, हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच में यहाँ पर ये जो जगह है, यहाँ पर कौन कौन सी नदियाँ आके मिल रही हैं, उसमें आपको दिखाऊँगा मैं, अब दिखाना बनता है क्योंकि इसमें सतलुज है, व्यास है, रावी है, चेनाब है, झेलम है। फिर से समझिए, सतलुज, व्यास, रावी, चेनाब, झेलम, ये मिलकर ये सारी मिलती है इस जगह पे, ये यहाँ पर मिठानकोट में मिलती है। कौन सी जगह है? मिठानकोट। उसके बाद ये अपने कराची के थोड़ा साइड से होके, पूर्व से होके ये जाके यहाँ पर अरब सागर में मिल जाती है। और सिंधु घाटी घाट, सिंधु नदी जो है उसका जो ढाल है थोड़ा धीमा है या थोड़ा सा कम है, और इस, इसलिए थोड़ा सा हल्के स्पीड से यहाँ जाती है, यहाँ तो तेज आती है। और उसके बाद फाइनली ये इसके जो डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक जो कवर कर रही है वो आपका है उनतीस सौ किलोमीटर। कितना है? उनतीस सौ किलोमीटर। तो अब मैं इसको आपको जरा दिखा देता हूँ। ये देखें आप, आ, ये अगर देख इसको देखें तो सिंधु नदी यहाँ से आई, फिर ये आपके पास सिंधु नदी हो गई, झेलम हो गया, चिनाब हो गया, रावी हो गया, और ये सारी सतलुज नदी हो गई, ये सब मिलके यहाँ मिल जाती है मिठानकोट जो मैंने बताया। उसके बाद ये आगे बढ़ती हैं और यहाँ पर अरेबियन सी में मिल जाती है। तो ये इसका तंत्र है, उनतीस सौ किलोमीटर चलती है। उसके बाद आते हैं गंगा नदी तंत्र। ये बहुत जरूरी है, बहुत पूछा जाता है गंगा नदी तंत्र। अब इसका इसकी शुरुआत कहाँ से होती है? इसकी शुरुआत होती है, इसकी जगह है। अच्छा, इसकी जो हिस्टोरिकल मान्यता भी बहुत है गंगा नदी की। इसकी जो शुरुआत होती है वो हिमा, गंगोत्री से होती है। गंगा से उद्गम गंगोत्री गंगोत्री जैसे यमुनोत्री, यमुना कहाँ से पैदा होती है? शुरुआत होती है यमुनोत्री। गंगा जहाँ से होती है गंगोत्री से। तो जहाँ से गंगा की शुरुआत होती है उसे गंगोत्री कहते हैं। भागीरथी नाम से जाना जाता है इसको उस जगह पे। और गंगा की जो सहायक नदियाँ है इसकी अलग अलग जगह पे अलग अलग सहायक नदियाँ हैं, जैसे मैंने आपको यहाँ बताया, यहाँ पर गंगा चल रही है लेकिन इसकी बहुत सारी सहायक नदियाँ हैं यहाँ पे, इधर भी है इधर भी है। तो कौन कौन सी सहायक नदियाँ हो गई, इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हो गई, उसमें अलकनंदा उत्तरांचल के देवप्रयाग में से मिलती है। तो उत्तरांचल का देवप्रयाग इससे कौन मिल रही है, अब आपको मैं दिखा दूँ कि ये हो क्या रहा है। यहाँ पर देखिए, ये देवप्रयाग में गंगा के साथ अलकनंदा मिल रही है। ये देवप्रयाग उत्तराखंड में एक बहुत बढ़िया इलाका है, वहाँ पर अलकनंदा और ये मिल रही है। इस तरीके से नदियाँ मिलती हैं आपस में, ट्रिब्यूटरी इस, इस तरीके से मिलती है। और अलकनंदा भी कोई कम दमदार नहीं है जब ये पहले आती है, फिर मिलके ये और प्रगाढ़ बन जाती है। उसके बाद यमुना नदी, जैसे मैंने आपको बताया, यमुना नदी मिल जाती है आपके इलाहाबाद यानी कि प्रयागराज में, प्रयागराज में जाके मिलती है यमुनोत्री। यमुना कहाँ से शुरुआत होती है? यमुनोत्री से शुरुआत होती है। अब जो यहाँ पर मैंने बताया आपको, घाघरा हो गई, गंडक हो गई, ये सब जो नदियाँ आपको दिख रही हैं जो गंगा से मिलेंगी, उसमें आपके आता है घाघरा, गंडक, कोसी, ने, ये नेपाल हिमालय से मिलती है। इसके अलावा और जगह देखें, थोड़ा और आगे बढ़े तो चंबल, बेतवा और सोन नदियाँ, ये कौन से इलाके में मिल, मिलती है? अर्ध शुष्क यानी कि हाफ ड्राई, मतलब थोड़ा सा ड्राई एरिया में जाके मिलती है। तो ये सारी नदियाँ आपको पता होनी चाहिए। अच्छा, इसको ये बताया गया कि किस किस जगह में मिलती है, लेकिन ये सारी नदियाँ इसकी ट्रिब्यूटरीज। नशिब, जैसे पश्चिम बंगाल में के फरक्का इलाके में ये आती है गंगा नदी, तो ये दो भागों में बट जाती है। मतलब एक तो भागीरथी हुगली जो इसकी वितरिका है। अब हम आते हैं डिस्ट्रीब्यूटरी पे, मतलब अब पहले अभी जितनी भी थी ये तो ट्रिब्यूटरीज है, ये आके मिलती हैं, जो अलग होती है उसे हम डिस्ट्रीब्यूटरी कहते हैं, जिसे हम वितरिका कहते हैं। तो भागीरथी हुगली जो इसकी वितरिका है वो दक्षिण की तरफ बहती है और डेल्टा के मैदान से होते हुए बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। और मुख्य धारा जो इसकी मेन धारा चल रही है वो बांग्लादेश के अंदर चली जाती है, यानी कि हमारे पास मुख्य धारा नहीं आती, वो बांग्लादेश में जाती है और ब्रह्मपुत्र इससे मिलती है। और उसके बाद इसको कहा जाता है, जब ये मिल जाती है मेघना कहा जाता है। कुल जो इसका उसका लेंथ है 2500 किलोमीटर। तो देखिएगा जो हिंद जो सिंधु नदी है वो ज्यादा लंबी बहती है, गंगा थोड़ी उससे कम है, 2500 किलोमीटर बहती है। और उसके बाद फाइनली जब ये गंगा और ब्रह्मपुत्र मिलकर एक ऐसे जगह पे, या ये कहें कि अंत में समुद्र से मिलने जा रही होती है, बंगाल की खाड़ी में मिलने जा रही होती है, तो वहाँ पर डेल्टा का निर्माण होता है। डेल्टा एक समझ लीजिए जमीन का या फिर एक मिट्टी का, उपजाऊ जमीन का एक ऐसा पार्ट है जहाँ पर ये नदियाँ आके अपनी चीजें छोड़ देती हैं, तो डेल्टा का निर्माण होता है और ये बहुत उपजाऊ होता है। यहाँ पर बहुत ये कहें कि बहुत बढ़िया चीजें उगा सकते हैं आप।
तो अब सिंधु घाटी घाटी की एक बात पहले मैं इसको क्लियर कर देता हूँ आपको, उसके बाद हम थोड़ी से और इसके बारे में जाएँगे। तो मैं ये बता रहा था कि यहाँ से आप गंगा नदी गई और ये सब मिल गए आपस में, यहाँ पर जाके ये वित्रिका मतलब ये हुगली इधर आ गई और ये बंगाल खाड़ी में मिल गई, और यहाँ से आगे जो मेन इसका कोर्स है गंगा का वो यहाँ चला जाता है। ये गंगा का चला गया, उसके बाद ये ब्रह्मपुत्र नदी यहाँ से आई, यहाँ दोनों मिल गए, और उसके बाद यहाँ पर आके ये देखिए ये जो इलाका है इसको हम डेल्टा कहते हैं, सुंदरबन कहते हैं। अब सवाल उठता है कि ये सुंदरबन कैसे नाम लिखा गया? यहाँ पर एक सुंदरी, सुंदरी पादप यानी कि पेड़ पौधा समझ लीजिए, सुंदरी पौधा है, उसके कारण इसका नाम सुंदरबन रखा गया है। सुंदर मतलब खूबसूरत, बन मतलब जंगल, Sundarban. It's not Sundarban, it's Sundarban, क्योंकि ये बंगाल का एरिया है ना, इसलिए सुंदरबन कहा जाता है इसको। और ये जो सुंदरबन डेल्टा है ये विश्व का, पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा और बहुत तेजी से वृद्धि करने वाला डेल्टा है। और यहाँ पर क्या मिलते हैं? रॉयल बंगाल टाइगर मिलते हैं यहाँ पर। सिंधु के बारे में एक बात बताता चलूं कि ये एक जल समझौता हुआ था 1960 का एक अनुच्छेद है, उसके अनुसार ये है कि जो जितना भी जल यहाँ पर सिंधु का है उसका 20% जल हिंदुस्तान यूज करेगा, 80% जो जल है वो पाकिस्तान यूज करेगा। और इस जल का जो 20% का यूज है वो हम पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और दक्षिण पश्चिम के भागों में सिंचाई के लिए उपयोग होता है। अब आते हैं ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र पे। ब्रह्मपुत्र तो आप ये यहाँ से शुरुआत करेंगे, यहाँ तक आएँगे, फिर गंगा से मिलके यहाँ आ जाएँगे, क्योंकि अभी आप ब्रह्मपुत्र का हमने पार्ट कवर कर ही लिया। लेकिन शुरुआत करते हैं कि कहाँ से ये आता है। अब एक बात देखिए, ध्यान रखिएगा कि ब्रह्मपुत्र में, ब्रह्मपुत्र को इस जगह पे तिब्बत में ब्रह्मपुत्र को कहा जाता है सांगपो, और जब ये बांग्लादेश में आ जाती है और उसके बाद ये गंगा से मिल जाती है, उसको कहा जाता है जमुना, जमुना है ना। ओके, ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र, ये शुरुआत कहाँ से हो रही है? ये ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत का जो मानसरोवर झील है उसके पूर्व इलाका लीजिए, और सिंधु और सतलुज का जहाँ से उद्गम होता है उसके बड़े काफी नदी नजदीक से करीब से निकलती है। इसकी सहायक नदियाँ यानी कि इसकी ट्रिब्यूटरीज है दिबांग, लोहित और कैनुला। कौन कौन सी है? दिबांग, लोहित और कैनुला किसकी सहायक नदियाँ हैं, किसकी ट्रिब्यूटरीज है? ब्रह्मपुत्र नदियाँ की। ठीक, अब ये हिमालय, हिमालय के यहाँ देखें, हिमालय ये हो गया और इसके समानांतर बह रही है, इसके समानांतर मतलब पैरेलल बहती है ये, और उसके बाद बहती है और नामचा बरवा एक शिखर है सात हजार सात सौ संतावन मीटर की इसकी ऊंचाई है, उसके पास पहुंचकर ये एक यू टर्न ले लेती है, मतलब सडन यू टर्न, जैसे अंग्रेजी का यू अक्षर होता है ना, उस तरीके से मुड़, मुड़ती है और सीधा यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश में आती है गॉर्ज की तरह। गॉर्ज मतलब यहाँ जमीन बड़े बड़े पहाड़ होंगे, उसमें छोटी सी धारा होगी, तो ये गॉर्ज के माध्यम से आपके यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश में आती है। यहाँ इस अरुणाचल प्रदेश में जैसी ब्रह्मपुत्र आती है इसको जाना जाता है किस नाम से? दिहांग नाम से। और उसके बाद दिबांग, लोहित और कैनुला, जैसे मैंने आपको ये बताया, ये इसे मिल जाती है और उसके बाद ये दिहांग, लोहित, दिबांग, कैनुला ये मिलके बना देती है ब्रह्मपुत्र।
इसका मतलब ये नदी यहाँ से गई, यहाँ पर इसका नामचा बरवा जो शिखर है वहाँ से इसने यू टर्न लिया। यू टर्न लेते ही ये अंदर आई, इसको कहा जाने लगा, अब जो नाम इसका दिया जाने लगा वो हो गया दिहांग। ध्यान रखिएगा दिहांग। और इसके साथ ये तीनों नदियाँ मिली, अब बन गया ब्रह्मपुत्र। अब ये नदी बन गई ब्रह्मपुत्र। असम में आके मतलब ये फिर असम में आ गई तो ब्रह्मपुत्र हो गया। अब तिब्बत और शीत एवं शुष्क क्षेत्र, ये तिब्बत जो है, तिब्बत एरिया अगर आप ऊपर का एरिया देखें तो वो एक बहुत ठंडा इलाका है और ड्राई इलाका है। तो यहाँ पर सिल्ट की मात्रा कम होती है, जल और सिल्ट मतलब जल भी कम होता है, पानी भी कम है, और सिल्ट जो इसमें गाद होती है या जो सेडिमेंट्स होते हैं वो उसकी मात्रा कम होती है। फिर भारत में यह उच्च वर्षा वाले क्षेत्र में होकर गुजरती है, ये नदी में जल और सिल्ट की मात्रा बढ़ा देते हैं। मतलब यहाँ पर तो इसमें सिल्ट या गाद या सेडिमेंट्स की की मात्रा कम है, जहाँ यहाँ हिंदुस्तान में आई यहाँ पर इसके पास कंटेंट बढ़ जाता है, इसके अंदर जो सेडिमेंटेशन है वो बढ़ जाता है। और प्रत्येक वर्ष ये जो नदी है ये हमेशा अपने जो मार्ग है उससे ऊपर बहती है और इसके कारण आसाम और बांग्लादेश की हालत खराब होती है। हमेशा हमेशा के हमेशा यहाँ पर क्षति पहुँचती ही पहुँचती है, खासतौर पे मानसून के इलाके में, मानसून के समय में जब यहाँ पर पानी बहुत ज्यादा होता है। ये ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र हो गया। अब हम आते हैं प्रायद्वीपीय नदी तंत्र। अब हम जब नीचे बढ़ रहे हैं, ये हो गया गंगा की बात कर ली, ब्रह्मपुत्र की बात कर ली, सिंधु की बात कर ली, जरा नीचे आते हैं। अब हम प्रायद्वीपीय नदी, मतलब ये पठार वाले इलाकों की नदियों के बारे में बात कर रहे हैं। तो ये इनका जो उद्गम होता है वो इस यहाँ से होता है, ये पश्चिमी एरिया है ना, इसको पश्चिमी घाट कहते हैं। तो प्रायद्वीपीय भारत के जो मुख्य जल विभाजक है उसका निर्माण कौन कर रहा है? पश्चिमी घाट कर रहा है। और प्रायद्वीपीय भाग की जो बहुत सारी नदियाँ हैं, जैसे मैं आपको बताऊँ कि महानदी हो गई, महानदी हो गई, पहला पहला अक्षर लिख रहा हूँ इसका, गोदावरी हो गई, आपकी कावेरी हो गई, ये सब जाके नहीं मिलके कहाँ जा मिलती नहीं, मतलब कहाँ जाके एक साथ कहाँ गिरती हैं, मतलब इनका जो डिपोजिशन है वो होता है बंगाल की खाड़ी। और उसका फिर से एक बात बता दूँ कि ये हाइट ज्यादा है, हाइट कम है, इसलिए यहाँ चली जाती है। नर्मदा और तापी ये दो बड़ी नदियाँ हैं जो पश्चिम की तरफ बहती है। आप एक इंपॉर्टेंट बात समझिएगा कि ये दो नदी, ये सारी नदियाँ मैंने जैसे बताया वो इधर ही गिरती है, लेकिन दो नदियाँ इसमें ऐसी है जो आपके नर्मदा और तापी, ये आपको याद रखना होगा क्योंकि ये थोड़ा सा अलग हो जाता है। ये आपकी नर्मदा है और ये तापी है, नर्मदा तापी की जाके इधर गिरती है, इधर अरब सागर में पश्चिम की तरफ गिरती है। और ये ज्वार, ज्वार नदमुख का निर्माण करती है। ज्वार नदमुख एक ऐसा एरिया होता है, इसको समझ लीजिए एक डेल्टा का ही प्रतिरूप है, लेकिन वहाँ पर जाके वो पानी थम जाता है, थम जाता है और वहाँ पर ज्वार यानी कि एक, एक बहुत सारी नदियाँ जब एक साथ मिलती है तो एक प्रॉपर एक जगह बन जाती है जहाँ पर सब आके मिलती है और फिर वो धीरे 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 करके वो समुद्र से मिलती है, तो उसकी स्पीड बहुत हो जाती है और समुद्र आता है और उससे गाद लेके चला जाता है, समुद्र आता है गाद लेके चला जाता है, इसे ज्वार अंधमुद, ज्वार नदमुख निर्माण कहते हैं। अच्छा, जैसे मैंने आपको बता दिया कि इसको तिब्बत में कहा जाता है ब्रह्मपुत्र को सांगपो और बांग्लादेश में जमुना कहा जाता है।
अब गोदावरी नदी के बारे में बात करते हैं। गोदावरी नदी क्या का क्या मतलब है और क्या इसकी इंपॉर्टेंस है। तो पहले मैं बता दूँ कि जलप्रपातों की बात आने वाली है अभी। तो भारत में जो दूसरा बड़ा जलप्रपात है वो कावेरी नदी में है, जिसको हम अभी डिस्कस करेंगे। कावेरी नदी आएगी तब मैं इसको दोबारा बताऊँगा, क्योंकि इसको शिव सुंदरम के नाम से जानते हैं। शिव सुंदरम। अच्छा, पहला जो है वो वॉग है, वॉग, वॉग कहते हैं इसको। और एक और इंफॉर्मेशन देना चाहूँगा कि 71 प्रतिशत भारत का, पृथ्वी का जो धरातल है 71 प्रतिशत, इकहत्तर प्रतिशत ये जल से ढका हुआ है, यानी कि हमारे पास केवल 29 परसेंट लैंड या और बाकी ग्लेशियर वगैरह है। 79 में केवल पानी ही पानी है। इसका मतलब यह है, अगर जल इसमें, इसके बारे में बात करें तो इसमें 97 प्रतिशत, अगर जल की बात बात करें तो 97 प्रतिशत इसमें लवणीय जल है। लवण मतलब सॉल्ट है उसमें, पानी पीने लायक नहीं है, नमकीन पानी है। और केवल तीन प्रतिशत पानी हमारे पास ऐसा है जो साफ है, जो पीने लायक है। और इस तीन तीन प्रतिशत में भी इसका भी तीन चौथाई, थ्री फोर्थ, तीन प्रतिशत का तीन चौथाई ये किसके रूप में? हिमानी या मतलब बर्फ के रूप में। तो आप, आप सोच सकते हैं आपके पास जो पीने वाला लायक पानी है वो कितना है, बहुत कम है। एक और चीज बता देता हूं आपको कि जो झीलें बड़ी बड़ी होती है ना, उनको हम सी कहते हैं, सी समुद्र कहते हैं। जैसे कैस्पियन सी, मृत सी, अरल सागर, सागर कहते हैं सी, कैस्पियन सागर, मृत सागर, अरल सागर। और ये जो बड़े बड़े हैं इनको हम ओशंस कहते हैं। तो हम गोदावरी नदी के बारे में बात कर रहे थे। गोदावरी नदी ये इसका जो उद्गम है, शुरुआत होती है महाराष्ट्र के नासिक जिले में पश्चिमी घाट के ढालों से ये निकलती है। सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी कौन सी है? गोदावरी। इसलिए हम शुरुआत में प्रायद्वीपीय नदी में गोदावरी के बारे में बात कर रहे हैं। इसकी सहायक नदियां हैं पूर्णा, वर्धा, प्राणहिता, मांजरा, वेनगंगा और पैनगंगा। तो ये सब जो है किसकी सहायक है? गोदावरी की। फिर से बताता हूं, पूर्णा, वर्धा, प्राणहिता, मांजरा, वेनगंगा और पेन, पैनगंगा। और कौन कौन से क्षेत्र आते हैं इसमें जहां से गोदावरी निकलती है, मतलब पास होती है? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश। और फाइनली ये जाके कहाँ गिर जाती है? ये जो गोदावरी नदी है वो कहाँ जाके इस जगह, किस जगह जाती है? ये आपके बंगाल की खाड़ी में फाइनली इसका ये आ, मिल जाती है गोदावरी नदी, राइट। उसके बाद बड़े आकार और विस्तार के कारण इसे दक्षिण गंगा के नाम से जा, जाना जाता है, यानी कि इस इलाके में इसको कहा जाता है कि ये दक्षिण गंगा है। कौन सी है? ये देखिए, ये गोदावरी नदी आ रही है, पेन गंगा हो गया, ये सब इसके साथ मिलती है और फिर फाइनली जाके यहाँ पर बंगाल की खाड़ी में जाके जज्ब हो जाती है। कुल लंबाई इसकी 1500 किलोमीटर है, बहुत ज्यादा लंबाई है, इसलिए इसको दक्षिण गंगा भी कहा जाता है, सदर्न गंगा।
अब हम बात करेंगे और महानदी द्रोणी की, ये भी मैं आपको दिखाऊँगा अभी, लेकिन पहले समझें कि इसका, ये इसका शुरुआत कहाँ से होती है। महानदी का उद्गम जो है छत्तीसगढ़ के जो हाईलैंड्स है, सेंट्रल हाईलैंड्स, उच्च भूमि में होता है और ये उड़ीसा में बहते हुए कहाँ से, उड़ीसा से बहते हुए कहाँ मिल जाती है? बंगाल की खाड़ी में। मैक्सिमम केवल आप तापी और उसको छोड़ देंगे नर्मदा को, तो बाकी सारी की सारी आप कह सकते हैं कि, कि वो बंगाल की खाड़ी में मिलती है। और ये महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और झारखंड उड़ीसा से होकर बहती है। इसकी लंबाई जो है, जो मतलब शुरुआत से अंत तक 860 किलोमीटर है। कृष्णा द्रोणी की बात करेंगे तो ये महाबलेश्वर, महाबलेश्वर से निकलती है और इसकी सहायक नदी है तुंगभद्रा। कृष्णा नदी की है तुंगभद्रा, कोयना, घाट प्रभा, मूसी और भीमा। फिर से समझिएगा, कृष्णा नदी या कृष्णा द्रोणी की जो सहायक नदियाँ हैं, इसकी ट्रिब्यूटरीज है तुंगभद्रा, कोयना, घाट प्रभा, मूसी और भीमा। लगभग इसकी जो लेंथ है वो है 1400 किलोमीटर और इसमें आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र से होकर गुजरती है। कावेरी नदी की बात करें, सबसे नीचे आ रही है ये और इसका, इसकी शुरुआत होती है जो कावेरी का जो पश्चिम घाट, इस इलाके का पश्चिम घाट है, वहाँ से के ब्रह्मगिरी श्रृंखला से निकलती है और इसकी जो सहायक नदियाँ हैं वो अमरावती, भवानी, हेमावती, काबिनी। कावेरी की सहायक नदियाँ हैं अमरावती, भवानी, हेमावती और काबिनी। इसकी लंबाई थोड़ी सी कम है, 760 किलोमीटर है और ये तमिलनाडु, केरला, केरला और कर्नाटक, कावेरी जो है वो इसमें थोड़ा स्टेट्स के बीच में डिफरेंसेस भी है, तमिलनाडु, कर्नाटका। दामोदर, ब्राह्मणी, वैतरणी और स्वर्ण रेखा ये पूर्व की ओर बहने वाली नदियों के उदाहरण। पूर्व, जरा मैं इसको आपको दिखा दूँ पहले। अब देखिए, हमने यहाँ पर महानदी के बारे में थोड़ा सा जाना पहले, इसके, इसको बहुत डिटेल में नहीं देखा, लेकिन हमने जरूर इनकी बात की जो ये गोदावरी हो गई, ये आपका कृष्णा नदी हो गई, ये आपकी कावेरी नदी हो गई। ये इनके आपको आइडिया भी लग गया कि ये कहाँ कहाँ पर है और क्या क्या इनके, क्या क्या इसका फॉर्मेशन हो रहा है। इसके बाद हम बात करते हैं झील की। झील, लेक्स, तो बहुत भारत में तो बहुत सारे झील हैं और अलग अलग आकार के हैं और सबके अलग, लक्षण भी अलग अलग हैं। तो जो झीलें हैं वो स्थायी हैं, अधिकतर जो है वो मतलब टेम्पररी नहीं है, पानी भरने से ऐसा नहीं होता कि वो आ, वो जिंदा है, वो वैसे ही स्थायी है। लेकिन कुछ जो है उसमें वो वर्षा ऋतु में ही उनमें पानी आता है। और कुछ ऐसी जो झीलें हैं जिनका निर्माण कैसे हुआ है, हिमानियों एवं बर्फ चादर की क्रिया के फलस्वरूप हुआ है, यानी जो पानी ऊपर से आ रहा है और बर्फ की चादरों के हिसाब से उसमें हुआ, वो उनका फॉर्मेशन हुआ है। लेकिन कई झीलें जो है वो हवा के कारण, नदी के कारण और हिंद हमारे कारण, मतलब आर्टिफिशियल मानवीय क्रियाकलापों के कारण हुआ है। एक विसर्प नदी बाढ़ वाले क्षेत्रों से कटकर गोखुर झील का निर्माण करती है, यानी कि अगर एक नदी इस तरीके से बह रही है, ऐसी बह रही है, तो जब बाढ़ जब बाढ़ में इधर आ गई, इसका कोर्स मान लीजिए ऐसा हो गया पूरा, और जब ये वापिस अपने, जब बाढ़ खत्म हो गई तो वापिस आ गई तो यहाँ पर एक विसर्प बन जाता है विसर्प विसर्प नहीं, गोखुर बन जाता है इस विसर्प का। तो इसे हम गोखुर कहते हैं, ऑक्स बो लेक कहते हैं इसको। मीठे पानी की जो अधिकांश झीलें हिमालय क्षेत्र में है, ये तब बनी थी जब वहाँ के जो पत्थर हैं, शिलाएँ हैं, मिट्टी वो हिमानी के ये कहें कि पानी आ रहा है उसके मार्ग, ये कहें कि बंद गए, यानी उनके आसपास के इलाके से पानी निकलने की जगह नहीं, नहीं बनी तो वो झील बन गई। जम्मू कश्मीर में मैंने कहा था वुलर झील का नाम आएगा, ये वुलर झील है, इसका नाम ज़रूर आता है यहाँ पर वुलर झील। ये जो वुलर झील है जम्मू कश्मीर में, ये भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी वाली प्राकृतिक झील है, यानी कि नेचुरल झील है और मीठी झील है, इसका नाम आपको ध्यान रखिएगा। और जितना भी पानी वहाँ आता है उसको जज्ब करने का, ये कहें water catchment area, water shed, जो भी काम करता है मोस्टली ये वुलर झील करती है। ऐसी जो लोगों ने बनाई है, मानव निर्मित झील है, खासतौर पे जब जल विद्युत या ये कहें कोई इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट होता है तो नदियों में बाँध बनते हैं, और बाँध जब बनता है तो नीचे का जो इलाका होता है वहाँ पर और ऊपर का इलाका जो होता है वहाँ पर आपका झील बन जाती है। तो गुरु गोविंद सागर जैसे भांगड़ा, भाखड़ा नांगल परियोजना में जो गुरु गोविंद सागर है वो सागर मानव निर्मित झील है। तो झीलों का महत्व क्या है, क्यों हम बात कर रहे हैं इसकी? क्योंकि एक झील जो है नदी का जो बहाव है उसको सुचारू रूप में करने में एक तो सहायता करती है। अगर बहुत सारी बरसात हो गई तो उस समय बाढ़ को रोकने का काम भी यही करती है, क्योंकि पानी वहाँ पर आएगा फिर। और अगर सूखा मौसम है तो पानी के बहाव को संतुलित भी यही करती है। कौन? झील करती है, अगर बड़ी झील है तो। छोटी झील जैसे आपके घर के सामने कोई अगर पानी जमा हो गया तो that's not a झील। जल विद्युत उत्पन्न करने के लिए किया जाता है, झील तभी बनती है, मोस्टली उसी समय बन रही है। और सबसे बड़ी बात उस इलाके का एरिया, इस इलाके में जो मौसम है बड़ा अच्छा कर देती है, वो जलवायु बड़ा अच्छा कर देती है। और जितना भी जलीय परितंत्र है, जिसमें नदी आ रही है, जिसमें नाले आ रहे हैं, जिसमें आपका ये झील आ रही है, तो ये सारे मिलके एक संतुलन पैदा करती हैं जलीय परितंत्र यानी कि वाटर कहें कि नेटवर्क में। और झीलों की जो सुंदरता है उसके कारण बहुत सारे लोग आते हैं, पर्यटन के लिए आते हैं, मनोरंजन के आते हैं। तो झीलों, क्योंकि लोगों को पानी बड़ा पसंद है, अगर पानी बहुत अच्छा सुंदर है तो उसके आसपास बहुत सारे पर्यटन की चीजें डेवलप हो सकती हैं। अब नदी की अर्थव्यवस्था का ये आपको बता दूँ कि ये एक लोकताक झील है। और फिर उसके बाद अगर यहाँ पर कुछ कंटेंट रह गया, ये हो गया है कैस्पियन सागर बता दिया मैंने आपको। हम्म। तो यहाँ पर हम ये समझने की कोशिश करें कि नदी की अर्थव्यवस्था का महत्व क्या है, नदी हम क्यों बात कर रहे हैं। अच्छा, हमने बात की ड्रेनेज की, और ड्रेनेज में कहीं भी नदी का शब्द नहीं आ रहा था, लेकिन ड्रेनेज का मतलब ही शुरू होता है या फिर नदियों का मतलब ही शुरू होता है ड्रेनेज से। अगर बर्फ पिघलेगी तो कहाँ ड्रेन होगी? नदियों में। नदी अगर बन गई तो कहाँ ड्रेन होगी? समुद्र में। समुद्र अगर ड्रेन करेगा तो कैसे होगा? उसका भाप बनेगी जाके, वो हिमालय में जाके या उस इलाके में जाके पानी गिराएगा, बर्फ बनाएगा।
तो नदियों की अर्थव्यवस्था का महत्व इसलिए है कि बहुत प्राचीन काल से जल प्राकृतिक संसाधन है और हमारे सारे किया, चाहे हम चाहे नहाएं चाहे धोएं, हमें पानी की जरूरत पड़ती ही पड़ती है। चाहे सिंचाई की बात कर लें, इरिगेशन की बात कर लें, नौकायान की बात कर लें, चाहे मछलियों की बात कर लें, फिशरीज की बात कर रहे हैं, जल विद्युत निर्माण के बारे में बात कर रहे हैं, नदियों का महत्व तो रहता ही रहता है। अब हम प्रॉब्लम में आ गए हैं क्योंकि नदियों में प्रदूषण हम कर रहे हैं, कर रहे हैं, उसे रोक नहीं रहे हैं और हम, हम उसके लिए अपनी आंखें मूंद रखी है हमने। तो नदी जल की घरेलू, औद्योगिक और कृषि की बढ़ती मांग के कारण इसकी जो गुणवत्ता है, उसकी जो क्वालिटी है, अगर आप देखिए, आप एक गंदा पानी पी लें तो आपको हैजा हो सकता है, आपको टाइफाइड हो सकता है, लेकिन ये जो नदी गंदा पानी आ रही है उसको लाखों लोग यूज करते हैं, लाखों लोग इसकी, इसकी क्वालिटी कम होने के कारण कितने लोग इसको, इसकी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। इसका मतलब नदियों से अधिक जल की निकासी हो रही है और नदी में पानी कम हो रहा है। उद्योग जो खास तौर पे जो इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, उससे जो प्रदूषण हो रहा है, उससे जो चीजें निकलती हैं, अपरिष्कृत या अनरिफाइंड कचरा जो निकलता है वो इसमें जाके मिलता है और गुणवत्ता इसकी खराब करता है। और आप समझ लीजिए कि जो चीजें, पानी सबसे जरूरी है हमारे लिए, और पानी साफ नहीं होगा तो हमारा क्या होगा, हमारा क्या होगा। सभी पशु पक्षियों को भी देखिए, पेड़ों को भी देखिए, तो नदी में जो प्रदूषण बढ़ रहा है उसको ठीक करना, उसको, उसको सही करना सरकार का काम है और इसमें हमारा योगदान भी जरूरी है। तो ये सारी चीजें, राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना, ये सब सारी चीजें की गई थी और इसके ये कहिए कि इसके रिजल्ट भी आ रहे हैं, लेकिन इन सब का तभी फायदा है जब हमारा इसमें सहयोग हो, क्योंकि बिना स्वच्छ जल का मानव जीवन नहीं हो सकता। तो ये बात हुई इस डिस्कशन की, इस चैप्टर की। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।